हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Placement Walaa चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज लेकर आया हूँ जो कि परमानेंट वर्क फ्रॉम होम है। सैलरी आपको 25,000 टू 30,000 पर मंथ मिलेगा। किसी भी तरह का कोई कोडिंग रिक्वायरमेंट नहीं है और ना ही परसेंटेज क्राइटेरिया है। कोई भी ग्रेजुएट हो आप इसके लिए एलिजिबल हो। आप अगर बीए किए हो, बीकॉम किए हो, बीएससी किए हो, बीटेक किए हो, एमटेक किए हो, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब वीडियो को आखिरी तक देखना ताकि मैं और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बता पाऊँ एंड अप्लाई कैसे करना है वो भी इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। अब देखो, कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। कंपनी का नाम है फुल क्रिएटिव, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड व्हाट वी डू, तो ये कंपनी जो है वो बनाती है tools and services that empower people to communicate, collaborate and produce. मतलब रिमोटली जो है आप कम्युनिकेट कर सकते हो, कोलैबोरेट कर सकते हो, आप चीजों को प्रोड्यूस कर सकते हो। तो ये कंपनी जो है इस तरह की टूल्स एंड सर्विस, सर्विसेज बनाती है। Ideas are not bound by place and time, implementation should not be either. मतलब इनका ये मानना है कि आप कहीं भी बैठ के दुनिया में आप कोई भी काम कर सकते हो। जैसे अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं तो ऐसा लगेगा कि हम लोग दोनों एक ही जगह पे बैठ के बात कर रहे हैं। आपको ऐसा लगेगा कि रियल में आप मेरे सामने बैठे हो और मैं आपसे बातें कर रहा हूं। तो इस तरह की सर्विसेज जो है ये कंपनीज देती है। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं about us. So Full Creative is a Portland based product company which offices in India, Chennai, the United Kingdom and Canada. तो ये इनका जो ऑफिसेज है इंडिया में चेन्नई में है, बाकी यूनाइटेड किंगडम में है, कनाडा में है, राइट। आवर मिशन, तो ये सब आप देख सकते हो। Full Creative mission is to change how the world works. Ideas are not bound, same चीज इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पे। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपको मिलेगी, तो should be able to support contact centre reporting requirement. आप एक चीज देख लो कि ये जो है जूनियर ऑपरेशन एनालिस्ट के लिए है, रिमोट है and work type full time है, तो किसी भी तरह के कोई इंटर्नशिप का यहाँ पे वो नहीं है। Should be able to support contact center reporting requirement, should be good at reading numbers, analyzing trends. मतलब आपको क्या है ना कि एनालाइज करना है चीजों को। जैसे आप यूट्यूब में ही देखते हो तो आप यूट्यूब में क्या एनालाइज करते हो कि व्यूज जो है वीडियोस के कैसे up down up down, like यहाँ पे थ्री के है, यहाँ पे फोर नॉट फाइव के है, यहाँ पे नाइन थर्टी एट है, यहाँ पे वन पॉइंट फोर है, यहाँ पे वन पॉइंट सेवन है। तो वही चीजें आपको बेसिकली एनालाइज करनी पड़ती है जब आपको कुछ डेटा दिया जाता है। तो should be able to ensure reporting is aligned with the strategic direction of the business. मतलब ये चीजें आप कर पाओगे तो इसमें टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। कोई भी ग्रेजुएट जो है आसानी से चीजों को समझ के कर सकता है। अब देखिए आपके पास क्या स्किल्स होनी चाहिए। अगर आपको एमएस ऑफिस पता है, एक्सेल पता है, बेसिक ऑपरेशन पता है, should have basic understanding of contact centre operation, proactive approach and problem analysis and resolution. अब देखो ये लाइन जो है ना हर कंपनी में लिखी रहती है। मतलब आपको थोड़ा सा प्रोएक्टिव होना पड़ेगा चीजों को करने के लिए, आपके पास कुछ ना कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करने का अलग तरीका होना पड़ेगा, right. Should be able to plan and prioritize work. Actually ये सारी कंपनी जो है सारे एम्प्लॉय से ढूंढती है, right. Experience zero to one year, तो अगर आपके पास आप फ्रेशर हो, मतलब कोई भी बैच के 18, 19, 20, 21, 22, अगर आप फ्रेशर हो या फिर आपके पास एक्सपीरियंस है एक साल का, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, राइट। और यहाँ पे इन्होंने ग्रेजुएट्स भी नहीं बोला है, लेकिन जनरली इन सब कंपनी में ग्रेजुएट को लोग इजीली हायर करते हैं। तो अगर आपने आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर दो। अब देखो अप्लाई कैसे करनी है, तो आप यहाँ पे अप्लाई नाउ पर क्लिक कर दो एंड उसके बाद मैं बताता हूँ फिल कैसे करना है। लेकिन उसके पहले फ्रेंड्स, इंग्लिश स्पोकन जो है वो बहुत ही जरूरी होता है, चाहे आप किसी भी तरह का कोई भी you know job के लिए अप्लाई करो। अगर आप किसी जॉब के लिए जाते हो या किसी कंपनी में जाते हो या आप मान लो बैंगलोर चेन्नई ऐसे जगह पे जाते हो जिस इस पार्टिकुलर जॉब के लिए आपको चेन्नई जाना पड़ेगा, राइट। तो वहां पे क्या है कि इंग्लिश जो कम्युनिकेशन है वो आपकी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि वहां पे हिंदी जो है बहुत ही you know like आप बोल सकते हो कि दो से चार परसेंट लोग हिंदी बोलते हैं, तो वहां पे इंग्लिश कम्युनिकेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए। इसलिए हम लोगों ने बस टू फोर्टी नाइन रुपीज में इंग्लिश स्पोकन क्लास स्टार्ट किया है, राइट, झील मैम के द्वारा। उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप इसको चेक करना। तो यहाँ पे दस लोगों का बैच है, राइट, चार लोगों का बैच है, दो लोगों का बैच है। दस लोगों का बैच के लिए आपको बस टू फोर्टी नाइन पे करना है। और क्लासेस जो है वो कल से स्टार्ट हो रही है, आज से नहीं हो रही है, अ, क्योंकि होली के कारण क्लासेस को एक दिन एक्सटेंड कर दिया गया है, कल से होगी। दो वीक्स का क्लासेस होगा, रिकॉर्डिंग भी मिलेंगे आपको, लाइव क्लासेस भी होगी, बिगनर टू एडवांस लेवल है, लाइफ टाइम वैलिडिटी है। तो ये सारी चीजें जो है आपको इस कोर्स में मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, राइट। एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe कर लो ताकि आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलते रहे। अब देखो यहाँ पे आप, तो आपको अप्लाई कैसे करोगे, तो आपने यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करनी है, राइट। तो अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे तो सबमिट योर एप्लीकेशन, आप रिज्यूमे के साथ भी अप्लाई कर सकते हो, या फर्स्ट नेम डाल दो, लास्ट नेम डाल दो, ईमेल एड्रेस डाल दो, मोबाइल नंबर डाल दो। उसके बाद social networks and web links, तो आप यहाँ पे आपका जो भी आ, मतलब आपका Linkedin का है आप उसको डाल दो। Are you willing to work in the night shift, तो आप यस डाल दो, राइट। सी वो लोग जस्ट पूछ रहे हैं कि आप विलिंग मतलब आप करना चाहते हो या नहीं। Are you willing to work on weekends, इसमें भी यस डाल दो। टोटल ये सब एक्सपीरियंस, अगर आपको जीरो टू वन है तो जीरो टू वन डाल दो। अब देखो one two two three two four more than four सारी चीजें। सीटीसी अगर आप फ्रेशर हो, आपकी सीटीसी नहीं होगी, आप जीरो डाल दो। एम्प्लॉयर अगर आप कहीं काम कर रहे हो तो उसका डिटेल डालो, नहीं काम कर रहे हो तो मत डालो। आ, उसके बाद आप देख सकते हो एजुकेशन, तो एजुकेशन डिटेल आपको डालनी पड़ेगी कि आपने डिग्री कब किया था, राइट। तो इसलिए मैं बोल रहा था कि डिग्री जो है इंपॉर्टेंट है, तो डिग्री का डिटेल्स आपको डालना पड़ेगा, राइट। ओके ठीक है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन सबमिट कर देना है। वर्क फ्रॉम होम आपको आसानी से twenty five thousand to thirty thousand का जॉब मिल सकता है घर बैठे बैठे, अगर आपका सिलेक्शन हो गया तो। और इस तरह के जॉब अपडेट्स हम लोग डेली बेसिस पे इस चैनल पे डालते रहते हैं, तो चैनल को Subscribe कर लो ताकि आप मिस ना करो। Thank you, all the best.